नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं astrologer ravi gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही विशेष कार्यक्रम चंद्र ग्रहण स्पेशल में। जी हां दर्शकों, 26 मई दिन बुधवार को उपछाया चंद्र ग्रहण लग रहा है। तो मैं आपको बताऊंगा कि यह चंद्र ग्रहण का प्रभाव प्रत्येक मनुष्य के ऊपर क्या पड़ेगा, वातावरण के ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, कितने से कितने अवधि तक रहेगा और कितने दिनों तक इसका प्रभाव हर लोगों के ऊपर देखने को मिलेगा। और दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी कि मेष लग्न से लेकर के मीन लग्न और राशि वाले यह चंद्र ग्रहण जब लगेगा तो आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, कितना शुभता और कितना अशुभता, या फिर किस लग्न के लिए अत्यधिक शुभ और किस लग्न के लिए अत्यधिक अशुभता की स्थितियों को जो है यह प्रदर्शित करने वाला है, यह संपूर्ण जानकारी मैं आपको दे दूंगा। और साथ में सभी लग्न वालों आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण उपाय की भी चर्चा अवश्य कर दूंगा। प्रिय दर्शकों देखिए, 26 मई को उपछाया चंद्र ग्रहण लग रहा है। जब भी सूर्य और चंद्र के बीच में पृथ्वी आती है तो चंद्र ग्रहण की युति होती है, यानी चंद्र ग्रहण बनता है। तो चंद्र ग्रहण में क्या होता है कि ज्योतिष शास्त्र कहता है कि जब भी कोई ग्रहण होता है तो इस समय राहु और केतु का प्रभाव बढ़ जाता है। जब यह चंद्र ग्रहण लगेगा तो दोपहर का दो बज के, यानी 26 तारीख को दोपहर का दो बज के सत्रह मिनट से लेकर के शाम का सात बज के उन्नीस मिनट तक रहेगा। मतलब ये पांच घंटे दो मिनट का उपछाया चंद्र ग्रहण है। जब ये चंद्र ग्रहण लगेगा तो उस समय वैशाख शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि रहेगी, जो चंद्रमा की स्वयं की तिथि है। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे सोचने लायक ये है कि जब यह ग्रहण लगेगा तो उस समय चंद्रमा वृश्चिक राशि में रहेंगे। मतलब जिन लोगों का भी वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि है, आपके ऊपर सबसे ज्यादा इसका नकारात्मक प्रभाव देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अनुराधा नक्षत्र में यह ग्रहण जो है बनने वाला रहेगा। उसके स्वामी शनि होते हैं और ऑलरेडी राहु अभी शनि को जो है अपनी नौवीं दृष्टि से गोचर में देख रहे हैं। यानी जिस लग्न वालों के लिए राहु अच्छे हैं, क्योंकि कोई भी ग्रहण लगता है तो राहु और केतु का प्रभाव बढ़ जाता है, पापी ग्रह का प्रभाव बढ़ जाता है, क्योंकि छाया ही जो है वो राहु और केतु है। तो जिन लोगों की कुंडली में, यानी जिस लग्न वालों के राहु और केतु अच्छे हैं, उसके लिए तो अत्यधिक लाभकारी फल सिद्ध होने वाला है ये। और जब यह ग्रहण दोष लगेगा तो उस समय यह दोष लगेगा कन्या लगन और तुला लगन के ऊपर, यानी कन्या लगन और तुला लगन और वृश्चिक लगन और वृश्चिक राशि, ये चार लग्न और राशि वाले आपके ऊपर अत्यधिक जो है इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा कि सकारात्मक पड़ेगा, मैं आपको कुछ देर में स्पष्ट तौर पे बता दूंगा। प्रिय दर्शकों देखिए, उपछाया चंद्र ग्रहण में सूतक नहीं लिया जाता है, लेकिन कोई भी ग्रहण को ज्योतिष शास्त्र में अशुभ ही माना जाता है, शुभ नहीं माना जाता है। निश्चित तौर पे जब चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण लगेगा तो इसका प्रभाव वातावरण में 15 दिनों तक अत्यधिक देखने को मिलेगा। जी हाँ, चंद्रमा ऑलरेडी जो है अभी राहु जो है ऑलरेडी अभी शनि को देख रहा है नौवीं दृष्टि से, और आप जैसा कि देख रहे हैं कि कोरोना काल भी चल रहा है, लोगों की स्थितियां खराब हो रही हैं। चंद्रमा मनुष्य के मन के कारक होते हैं, हृदय में कफ के कारक होते हैं, गले में टॉन्सिल से रिलेटेड स्थितियों के कारक होते हैं, जल संबंधी सभी तत्वों के कारक होते हैं और साथ में चंद्रमा बहुत हद तक मेडिसिन वगैरह के भी सीधे कारक माने जाते हैं। यानी जब यह ग्रहण दोष लगेगा, राहु केतु का प्रभाव पड़ेगा, यानी कोरोना काल 10 दिनों तक अत्यधिक पीक में देखने को मिलेगा। हो सकता है इस समय अत्यधिक मृत्यु का ग्राफ भी देखने को मिले, हो सकता है इसमें बहुत ज़्यादा लोग परेशान भी रहें। क्योंकि सूतक नहीं लगेगा, उपछाया चंद्र ग्रहण है, तो किसी प्रकार का पूजा पाठ में आपको मनाही नहीं है। फिर भी ग्रहण तो ग्रहण होता है, आप चाहे तो बच के ही रह सकते हैं। यह ग्रहण जो रहेगा ये कहाँ कहाँ दृश्य होगा मैं आपको बता देता हूं। यह ग्रहण पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत महासागर, यूनाइटेड स्टेट और भारत में देखने को मिलेगा। अब मैं आपको बताता हूं कि यहां पे कुछ तथ्यों को समझना चाहिए। तथ्य क्या होता है कि जब यह ग्रहण दोष लगेगा तो राहु और केतु का प्रभाव बढ़ेगा। तो अब मैं आपको बता देता हूं कि मेष लग्न से लेकर के मीन लग्न और राशि वाले ग्रहण दोष का प्रभाव आपके ऊपर किस किस तरीके से क्या लाभकारी फल को प्रदर्शित करने वाला रहेगा और क्या क्या उपाय आपको कर लेने चाहिए। और उपछाया चंद्र ग्रहण है, अतः कम से कम एक महीना तक तो इसका प्रभाव देखने को आपको मिलेगा ही। मेष लग्न वाले, जब यह ग्रहण दोष उत्पन्न होगा तो राहु आपके कुंडली में धन स्थान में बैठे हुए हैं, ऑलरेडी धन स्थान में बैठे हुए हैं और चंद्रमा आठवें घर में बैठे हुए रहेंगे। यानी अष्टमेश चंद्रमा की प्रभाव में जो है कमी देखने को मिलेगा, शुभ प्रभाव में, अशुभ में नहीं। और राहु जो है ऑलरेडी नौवीं दृष्टि से उसको देख भी रहा है, यानी आपको थोड़े से पेट और पैरों की समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, ससुराल पक्ष से थोड़ा वाद विवाद हो सकता है। इसके अलावा केस मुकदमा से रिलेटेड थोड़ी सी परेशानियां हो सकती हैं। धन स्थान का राहु है, धन में वृद्धि करेगा। आपके जीवन में प्रेम संबंध में किसी प्रकार के खटपट हो रहा है तो उसमें बहुत हद तक सुधार कर देगा। बैंक बैलेंस में थोड़ी सी वृद्धि कराने का यह प्रयास करेगा। नए नए लोगों से संपर्क भी स्थापित होंगे। नौकरी या व्यापार के अच्छे परिवर्तन के योग दिखते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात, इस समय जो है कोई आपको दबाना चाह रहा था सीनियर, तो उसके सामने आप हावी हो जाइएगा। और जीवन में आप किसी को जवाब कुछ नहीं दे पा रहे थे तो एक महीने के पीरियड में आप जवाब अवश्य दे दीजिएगा। इसके अलावा धनेश राहु जो है आपको थोड़ा कड़वा वचन बोलने वाला भी बनाएगा और पति पत्नी के बीच में थोड़ा वैचारिक मतभेद करा सकता है। तो ऐसे सिचुएशन में जो है आप किसी भी हाल में जो है मेष लग्न और मेष राशि वाले अपने वाणी पे नियंत्रण मत खोइएगा और किसी भी सिचुएशन पे जो है अपने आप पे जो है आप किसी भी कंडीशन पे जो है शांति बना करके रखिएगा। राहु और केतु और इस ग्रहण के प्रभाव को कम करने के लिए आप कंटिन्यू एक महीने तक चंदन का तिलक लगाइएगा।
वृषभ लग्न और वृषभ राशि वाले, जब यह ग्रहण की स्थिति उत्पन्न होगी तो एक महीने के आसपास आपको जो है मानसिक तनाव अत्यधिक झेलना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन में वाद विवाद की संभावनाएं होंगी। नौकरी व्यवसाय में थोड़ी सी समस्याएं आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो है विवाह से रिलेटेड कुछ शुभ समाचार आने वाले थे, हो सकता है कुछ में थोड़ी सी विलंबता देखने को मिल जाए। संतान को लेकर के थोड़ा सा चिंतित हो सकते हैं। इसके अलावा ऑलरेडी मैरिड लाइफ में थोड़े खटपट हो सकता है। मानसिक तनाव की स्थितियां बढ़ सकती हैं। पदोन्नति प्रमोशन में दिक्कत आ सकता है, तो आपको अपने सीनियर से मतभेद नहीं करना है, अपने हेल्थ का विशेष ख्याल करके रखना है। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं तो आप कुत्तों को रोटी कम से कम एक महीना तक दीजिए, ताकि यह अशुभ समय में यह चंद्र ग्रहण का प्रभाव आपके ऊपर कम से कम पड़े। मिथुन लग्न वाले, अगर आपके ऊपर बात करें और मिथुन राशि वाले, यही तो बात है, आपकी कुंडली में चंद्र राहु जो है द्वादश हो जाएंगे और चंद्रमा जो है वह षष्ठेश हो जाएंगे, तो स्वास्थ्य संबंधी थोड़ी परेशानियां हो सकती हैं, दांतों की समस्याएं थोड़ी हो सकती हैं, पारिवारिक विवाद हो सकता है, प्रेम संबंध में अस्थिरताएं हो सकती है, बैंक बैलेंस में थोड़ी सी कमियां देखने को मिल सकता है। लेकिन यह ग्रहण दोष कुछ मामलों में आपके लिए अत्यधिक शुभ और लाभकारी होना है। अगर कोई पुराने केस मुकदमा से रिलेटेड बेल होने वाला है तो आपका हो जाएगा। माता का स्वास्थ्य खराब चल रहा था उसमें बहुत हद तक सुधार देखने को मिल जाएगा। किसी कारण से ससुराल पक्ष से मतभेद चल रहा था उसमें सुधार देखने को मिलेंगे। मानसिक शांति देखने को मिलेगा। विदेश यात्राओं से रिलेटेड लाभ की संभावनाएं बन जाएंगी। कहीं फंसे हुए पैसे आपके निकल जाएंगे और अपने आप में बहुत ही एनर्जेटिक और बहुत ही पावरफुल फील करने वाले रहिएगा। यानी कहीं ना तो कहीं मिथुन लग्न और राशि वाले यह ग्रहण आपके लिए बहुत हद तक लाभकारी है। फिर भी इसके फल को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं तो आप जल में दूध और चंदन मिला करके शिवलिंग पे कंटिन्यू एक महीने तक चढ़ाइए। कर्क लगन वाले, अगर आपकी बात मैं करना चाहूं तो जब यह चंद्र ग्रहण की युति होगी तो आपकी कुंडली में राहु आय स्थान में बैठा रहेगा। आय स्थान का राहु अगर गोचर में प्रबल हो जाए तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कितना इसका जबरदस्त फल मिलेगा। आपको धनी बनाएगा, उच्च प्रकार के लोगों से संपर्क करवाएगा, पॉलिटिक्स के क्षेत्र में मंत्रालय पद दे सकता है या चुनाव से रिलेटेड नॉमिनेशन करवा देगा। पेट पैरों की समस्याओं को दूर करेगा। लॉटरी, सट्टा, जुआ, शेयर मार्केट, शराब से रिलेटेड जितने भी दो नंबर के काम होते हैं, लाइजनिंग से रिलेटेड सभी में आपको विशेष सफलता का योग देने वाला रहेगा। विदेश से रिलेटेड किसी प्रकार के डॉक्यूमेंट्स कोई रिलेटेड प्रॉब्लम हो रही थी वह सॉल्व हो जाएंगे। आपके घर के कोई बड़े हैं और आपको किसी महत्वपूर्ण तथ्यों में संपत्ति या फिर एक किसी भी चीज़ों को अपने हैंडल में लेना है तो आप उसको निश्चित तौर पर ले लीजिएगा।
दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा खटपट करा सकता है, लेकिन मैं ये भी नहीं बोलूंगा कि बहुत अशुभ फलदायी है, ये शुभ ही फलदायी है, क्योंकि राहु की प्रबलता देखने को मिलेंगे। हाँ, वो बात अलग है कि अपने संतान और अपनी शिक्षा पे आपको बहुत हद तक सोच समझ करके ही हर फैसला लेना पड़ेगा और किसी भी डिसीजन में, किसी भी हाल में जो है गवर्नमेंट जॉब में अगर आप हैं तो हड़बड़ा के कोई डिसीजन मत लीजिएगा। डॉक्यूमेंट्स वगैरह थोड़ा साइन करिएगा एक महीने तक, नहीं तो हो सकता है कि मति बुद्धि चंद्रमा थोड़ा भ्रष्ट कर दे। फिर भी आप चाहते हैं कि इसके फल को और शुभ और लाभकारी बनाने के लिए तो निश्चित तौर पे जो है कर्क लगन और कर्क राशि वाले आपको क्या उपाय करना चाहिए, सीधा सीधी बात मैं करना चाहूँ, आप जो है गणेश चालीसा का पाठ कंटिन्यू करिए। सिंह लगन और सिंह राशि वाले, अगर आपकी बात करना चाहें ग्रहण दोष का क्या प्रभाव पड़ेगा, तो नए व्यापार और नए नौकरी का अपॉर्चुनिटी आएगा। एक से कुछ प्रकार के लोगों से संपर्क हो, वो क्रिमिनल हो, नेता हो, पॉलिटिशियन हो, धर्मशास्त्री हो, आपकी सीनियर हो, ठेकेदार हो या प्रधानमंत्री ही क्यों ना हो, जो भी आपके क्षेत्र के लिए आपको लाभ पहुंचाने की कैपेसिटी रखता है आपके समक्ष आएंगे। इसके अलावा जो है भूमि, मकान, वाहन से रिलेटेड कुछ बाधाएं हो रही थी, कोई प्रॉपर्टी चाहते थे बेच दे, बेच के दूसरा खरीद लेता, हंड्रेड परसेंट ये बिक जाएगा। माता का स्वास्थ्य और पिता से तालमेल में भी बहुत हद तक सुधार देखने को मिलेगा। लेकिन इस समय जो है घरेलू कुछ उलझने हो सकती हैं। प्रॉपर्टी तो बिकेंगे लेकिन कुछ उलझनों का सामना करना पड़ेगा, तो आपको इस समय बहुत ही सावधान रहना पड़ेगा। कई दिनों से नए नौकरियों वगैरह की अपॉर्चुनिटी आप तलाशना चाह रहे थे, वह पूर्ण हो जाएंगे। कई दिनों से कुछ बड़ा करना चाह रहे थे, वह पूर्ण हो जाएगा। आत्मविश्वास जो खो चुका था वह पूर्ण हो जाएगा। आप चाहते थे कि जीवन में कुछ बड़ा करे, वह हो जाएगा। मतलब यह ग्रहण दोष आपके लिए अत्यधिक लाभकारी होने वाला है सिंह लगन वाले। फिर भी आप चाहते हैं कि इसके प्रभाव को बहुत ही अच्छा करना, चंदन के साथ हल्दी का तिलक लगाना चालू कर दीजिए, देखिए लाभ कितना जबरदस्त मिलता है। कन्या लगन वाले, अगर आपके लिए ग्रहण दोष के प्रभाव की बात करूं तो निश्चित तौर पे आपको तीन मामलों में सावधान रहना है। थोड़ा हेल्थ इशू देखने को मिलेगा, मानसिक तनाव की प्रवृत्तियां बढ़ सकती हैं, गले में टॉन्सिल से रिलेटेड थोड़ी समस्याएं हो सकती हैं, पारिवारिक विवाद से आपको बच करके रहना है, कोई भी गलत डिसीजन आपको नहीं लेना है, पैसे को बहुत ही बचा बचा करके चलना है और किसी भी सिचुएशन में अपने सीनियर अधिकारियों से मतभेद मत करिएगा। फिर भी आप चाहते हैं कि इस ग्रहण के प्रभाव को बहुत ही अच्छा बनाना, तो आप जल में दूध मिला करके शिवलिंग पे चढ़ाइए और कंटिन्यू जो है आप हर बुधवार के दिन जो है ना कुत्तों को जो है खीर अवश्य खिलाइए।
तुला लगन वाले, अगर आपकी बात करना चाहें ग्रहण दोष का, तो अष्टमेश राहु प्रॉपर्टी विवाद की समस्याओं को समाप्त कर देगा, अच्छे अच्छे लोगों से संपर्क स्थापित करवा देगा, मानसिक स्थिति ठीक रहेंगी। लव रिलेशन में बाधाएं हो रहा था या कोई दोस्त वगैरह आपको परेशान कर रहा था या किसी रिश्ते से आप हटना चाहते थे तो वो निश्चित तौर पे हट जाइए। किसी को अपना जवाब नहीं दे पा रहे थे, पैसे की ठगी हो रही थी या नाजायज रिश्तों से रिलेटेड किसी प्रकार की समस्याएं हो रही थी, वह ठीक हो जाएंगे। प्रेम संबंध में सुधार हो जाएगा। विवाह से रिलेटेड कुछ बड़े फैसले आप ले लीजिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे यह रहेगा कि कोई प्रॉपर्टी खरीद के बेचना चाहता है या खरीदे हुए बेचना चाहते हैं तो वो बिक जाएगा। थोड़ा सा माँ का स्वास्थ्य खराब हो सकता है, वाणी पे थोड़े नियंत्रण करके रखिएगा। फिर भी चाहते हैं कि इस ग्रहण दोष के प्रभाव को बहुत ही अच्छा बनाना, तो आप कंटिन्यू जो है शिव चालीसा का पाठ एक महीने तक करिएगा। वृश्चिक लग्न वाले, ग्रहण दोष के प्रभाव की अगर आपकी चर्चा करूं तो निश्चित तौर पे जो है आपके लिए बहुत लाभकारी है। राहु का प्रभाव बढ़ना आपके लिए लाभकारी है, धन की स्थिति को बढ़ाने वाला रहेगा। कई दिनों से चाह रहे कि नौकरी छोड़ करके हम दूसरी दूसरी नौकरी को लें और वो हो जाएगा। पत्नी से थोड़े तालमेल में खराबियां हो सकती हैं, वो आपको बहुत सोच समझ करके मैनेज करके रखना पड़ेगा। मानसिक शांति भी आपके जीवन में दिखेंगी, लेकिन लग्न में ही नीच का चंद्रमा के कारण जो है कुछ गलत डिसीजन हो सकता है, तो आपको एक महीने तक डिसीजन बहुत सोच समझ के लेना है। पराक्रम स्थान पर राहु की दृष्टि पड़ने के कारण पॉलिटिक्स के क्षेत्र में, प्रशासनिक क्षेत्र में, दो नंबर तीन नंबर से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में, इन सभी क्षेत्रों में विशेष धन की प्राप्ति करवाएगा। कोई आपके शत्रु आपको परेशान कर रहे थे तो वह समस्याएं भी दूर हो जाएंगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर आपको कोई बड़ा काम करना था, कुछ लोग सपोर्ट नहीं कर रहा था, तो कुछ सपोर्टर लोग मिल जाएंगे, यानी पार्टनरशिपिंग से रिलेटेड लाभ की संभावनाओं को बढ़ाएगा। फिर भी आप चाहते हैं इसके फल को बहुत ही अच्छा बनाना तो हनुमान चालीसा का पाठ कंटिन्यू करिए, लाभ मिलेगा। धनु राशि वाले और धनु लग्न वाले, अगर आपकी चर्चा करें ग्रहण दोष का तो ये सबसे लाभकारी है। ये क्या करने वाला है कि अभी तक तो आप अपने जीवन में सामान्य तौर पे जीते थे, लेकिन इंसान को कभी-कभी चालाक होशियार के साथ लोभी बनना अत्यंत आवश्यक होता है। तो ये षष्ठेश राहु जो है आपको पेट और पैरों की समस्याओं को दूर कर देगा, कर्ज की मुक्ति कराएगा, शत्रु आपके समक्ष नहीं टिक पाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे यह रहेगा कि अच्छे अच्छे लोगों से संपर्क स्थापित होंगे। इसके अलावा जो है धनु लग्न वाले, आपके जीवन में किसी प्रकार का आ, केस मुकदमा चल रहा था तो उससे राहत मिलने की संभावनाएं बन जाएंगी। और आप चाहते थे कि ससुराल पक्ष से किसी भी हाल में अलग होकर के अपने हिसाब से जिंदगी को जीने का प्रयास करें तो वो सिचुएशन भी ठीक हो जाएंगे। इस ग्रहण दोष में उच्च शिक्षा के योग देखने को मिलेंगे। इस ग्रहण दोष में लॉटरी, सट्टा, जुआ, शेयर मार्केट का लाभ देखने को मिलेगा। इस ग्रहण दोष में एक अच्छी स्थितियां आपके जीवन में बढ़नी चालू हो जाएंगी, क्योंकि आपका राहु षष्ठेश है और कोई भी ग्रहण में राहु के प्रभाव बढ़ते हैं। फिर भी आप चाहते हैं कि राहु के प्रभाव को बहुत ही अच्छा बनाना, चंदन का तिलक लगाइए और स्नान करते समय जल में एक महीने तक थोड़ा सा चंदन भी मिला दीजिएगा।
मकर लग्न मकर राशि वाले, आपकी ग्रहण दोष के प्रभाव की बात करना चाहूं तो आपके लिए ग्रहण दोष का प्रभाव थोड़ा सा शुभता कारक प्रतीत नहीं हो रहा है। इस समय क्या होगा कि पेट और पैरों में कष्ट की संभावनाएं देखने को मिलेंगी, बड़े भाई बहनों से मतभेद की स्थितियां देखने को मिलेगा, माता का स्वास्थ्य में थोड़ा सा खराबी देखने को मिलेगा, प्रॉपर्टी विवाद से रिलेटेड समस्याएं निश्चित तौर पे थोड़े से देखने को आपको मिलेंगे। इसके अलावा जो है अस्थिरताओं का दौर थोड़ा सा चलेगा। कुछ लोग आपको बदनाम करने का प्रयास करेंगे, कुछ लोग आपको टेंशन देने का प्रयास करेंगे, तो किसी भी हाल में आपको इस प्रकार की दुविधाओं में नहीं पड़ना है। इसके अलावा जो है यह योग जो रहने वाला है एक लाभकारी है, बताता हूं क्योंकि राहु देख रहा है आय स्थान को, तो आपको इंश्योरेंस, लॉटरी सट्टा, जुआ, शेयर मार्केट या फिर एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड काम में तो लाभ दे देगा, लेकिन हेल्थ इशू में भी उत्पन्न कर सकता है, तो आपको बच के रहना है। खास करके क्रोध पर नियंत्रण पूर्ण रूपेण करके रखना है। फिर भी आप चाहते हैं कि राहु के प्रभाव को और इस ग्रहण के प्रभाव को और अच्छे से कम करने के लिए, तो आपको क्या करना है कि एक महीना तक कंटिन्यू जो है भगवान शिव को जो है जल में चंदन मिला करके अर्पित करना है। और अगर आप एक उपाय कर चाहे कर पाए तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर लाल चना गरीबों को खिला दे तो बहुत अच्छी बात है। अगर ये नहीं कर पाते हैं तो कम से कम जो है प्रत्येक दिन एक ही पेड़ा जो है आप गणेश जी को भोग लगा दीजिएगा। कुंभ राशि वाले, आपके लिए ग्रहण दोष की बात अगर करना चाहूं तो देखिए चंद्रमा कर्मेश हो जाएंगे, राहु फोर्थ हाउस के आ जाएंगे, जो शुभ और लाभकारी नहीं है। अतः पिता को कष्ट होगा, घरेलू उलझनें उत्पन्न होंगी, ससुराल पक्ष से मतभेद हो सकता है, मानसिक अस्थिरताएं देखने को मिल सकती हैं, हृदय संबंधित पेट संबंधित समस्याएं बढ़ सकती हैं, तो आपको सावधान रहना है। ये चतुर्थ स्थान का राहु आपके आत्मविश्वास और कॉन्फिडेंट को कमजोर करेगा। आप अपने छोटे भाई बहनों के कारण किसी कारण से परेशान रहिएगा और इसके अलावा जो है अत्यधिक धन का व्यय भी हो सकता है, तो आपको बच करके ही रहना पड़ेगा। इस समय आपके मन में थोड़ा सा नेगेटिव थॉट्स भी उत्पन्न होंगे एक महीने तक और लगेगा कि जीवन को किस और लेकर के जाए, तो आपको आत्मविश्वासी बन के ही रहना पड़ेगा। ऐसा कई कभी कभी होता है कि हर वीडियो में मैं सभी के लिए अच्छा नहीं बोल पाता हूं, लेकिन मैं ट्रैक से अलग होकर के तो नहीं चल सकता ना। ट्रैक में बदलाव करके आपके लिए क्या लाभकारी ये कर सकता हूं, लेकिन मैं शास्त्र को तो नहीं बदल सकता ना। फिर भी आप चाहते हैं कि ग्रहण दोष के प्रभाव को और अच्छा बनाना, ग्रहण दोष के प्रभाव को और अशुभता को कम करने के लिए, तो आप कंटिन्यू जो है दूध और मिश्री का भोग जो है ना हनुमान जी को लगाइए एक महीने तक। मीन राशि वाले, अगर आपके लिए ग्रहण दोष के प्रभाव की स्थिति की बात करना चाहूंगा तो कोई भी ग्रहण दोष का प्रभाव एक महीने के आसपास रहता है और तृतीय राहु आपके लिए शुभ होने वाला है।
मीन राशि वाले, धन की प्रवृत्ति बढ़ जाएगी, रिश्तेदारों के पास फंसे फंसे हुए पैसे निकल जाएंगे, सरकारी कामकाज का विशेष लाभ देखने को मिलेगा, मानसिक शांति देखने को मिलेंगे, अच्छे अच्छे लोगों से संपर्क स्थापित होगा, पेट और पैरों की समस्याएं आपके जीवन में कमेंगी और कहीं आपके पैसे फंसे हुए थे, विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं हो रहा था, उससे रिलेटेड कुछ चांसेस बन सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको अपने सीनियर अधिकारी से मतभेद नहीं करना है, धर्मशास्त्र के प्रति आपकी रुचि कम नहीं करनी है, स्वास्थ्य पे विशेष ध्यान देना है, खास करके पेट संबंधित समस्याओं पे ध्यान देना है। तो आप देखिएगा कि इस ग्रहण दोष का प्रभाव आपके ऊपर कितना लाभकारी एक महीने तक सिद्ध होने वाला है। राहु का प्रभाव बढ़ना लाभकारी रहेगा और अत्यधिक उन्नति कारक भी रहेगा। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं तो एक महीने तक शिव चालीसा का पाठ कंटिन्यू कीजिए। प्रिय दर्शकों, 26 मई का जो ग्रहण लग रहा है इसका संपूर्ण जानकारी मैं मेष लग्न से लेकर मीन लग्न वाले सभी को दिया हूं। उम्मीद करता हूं बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक भी करिए, शेयर भी करिए, सब्सक्राइब भी करिए। मैं astrologer ravi gupta आऊंगा अगले वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।